लगभग 6000 मदरसा पैरा टीचर्स, 3500 रजिस्टर्ड मदरसा और डेढ़ लाख बच्चे इन मदरसों के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं। और ये 6000 मदरसा पैराटीचर्स इन बच्चों के अध्ययन में पिछले लगभग 16 सालों से काम कर रहे हैं और नियमित होने की आस के अंदर ये धरना प्रदर्शन और विधानसभा तक का घेराव कर चुके हैं। बजट का भी इंतज़ार किया, लेकिन बजट के अंदर नतीजा ढाक के तीन पात। ऐसा नहीं है कि इसी सरकार के अंदर अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, बल्कि 16 साल के अंदर जितनी भी सरकारें राजस्थान के अंदर आई और गई, सबके सामने इन्होंने अपनी बात को रखा, लेकिन अब तक नियमित होने की कोई सूरत नज़र नहीं आती है। नमस्कार, जनमंच में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं आसिफ खान। जनमंच में आज बात मदरसा पैरा टीचर्स के संघर्ष की। आज इन्हीं से जानेंगे, समझेंगे कि कितने लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं और सरकार से इनकी मांगे क्या हैं और अब तक ये मांगे अनसुनी हैं तो क्यों हैं। दर्शकों को हम ये भी बता दें कि कांग्रेस का कोई प्रतिनिधि इस कार्यक्रम के अंदर नहीं आया। पिछले लंबे समय से वो किसी भी डिबेट में आने से बच रहे हैं, लिहाजा सिर्फ एक पार्टी भाजपा के प्रवक्ता हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। सबसे पहले अमीन साहब, मैं आपसे जानना और समझना चाहता हूँ कि 16 साल का लंबा संघर्ष और हर बार धरना प्रदर्शन नियमित होने की और मानदेय भी इतना कम, जिसके अंदर स्थितियां इतनी नाजुक हैं कि घर चलाना तक मुश्किल है, तो ऐसे में आ, किन मुश्किलों का आप सामना कर रहे हैं, मांगे क्या हैं आपकी?
सबसे पहले तो मैं बताऊं कि राजस्थान के अंदर जो आप 16 साल कर रहे हो, मैं तो कहता हूं कि 2001 के अंदर जो कांग्रेस गवर्नमेंट थी, ashokgehlot तो आज तीसरी बार मुख्यमंत्री बने। जब पहली पहली बार जब मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने मदरसा बोर्ड का कयाम किया था, गठन किया था। इससे पहले ये वक्फ बोर्ड में थे। राजस्थान के लगभग साढ़े तीन हज़ार रजिस्टर्ड मदरसों में जो छः हज़ार मदरसा पैराटीचर्स अपनी संविदा आधारित सर्विसेज दे रहे हैं, इनका जो मानदेय है वो छः सात हज़ार से लेकर के नौ हज़ार रुपये तक महीना आ रहा है। और बड़े ताज्जुब की बात तो ये है कि इनका जो मानदेय है, अल्प मानदेय, वो भी टाइम पे नहीं मिलता है। अभी सरकार से जो मुतालबात हमारे ख़ास तौर से थे कि मदरसा पैराटीचर्स को नियमित करना, उनका मानदेय में इजाफा करना, पैरेलल जो भी इसके दूसरा संग जो कैडर है, शिक्षाकर्मी है, वो भी संविदा पर है, लेकिन उनका मानदेय पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार के लगभग है और हमारा मानदेय कम है। और हम लोगों ने जो मांग पत्र ज्ञापन है, सरकार चाहे कोई भी रही हो, चाहे कांग्रेस की रही हो चाहे बीजेपी की रही हो, उन्होंने एक रास्ता निकाल रखा है कि एक मंत्रिमंडलीय उप समिति का गठन कर दिया जाता है और वो गठन करके और अपनी इतिश्री कर लेते हैं। उसके बाद में वो डे टू डे हियरिंग होती है, लेकिन नतीजा कोई भी नहीं निकलता। अभी जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट से जो शिकायत है, वो खास शिकायत ये है कि जब कांग्रेस की सरकार बनी थी, तो कांग्रेस की सरकार को बनाने के अंदर जो अकलियत का जिस तरह से कंट्रीब्यूशन था, वोटिंग का परसेंटेज था, तो जाहिर बात है उम्मीद में हमें बहुत ज़्यादा थी। लेकिन राजस्थान के अंदर देखिए कि या तो हमारे राजस्थान के आठ जो मुस्लिम नुमाइंदे एमएलए जो है, उन्होंने अपनी बात को हमारी हमारे हवाले से कोई बात को मुख्यमंत्री तक पहुंचाया नहीं होगा। और अगर उन्होंने अगर हमारी बात को पहुंचाया है, इंक्लूडिंग अकलियत का वजीर swalehmuhammad साहब भी शामिल है उसमें, और अगर मुख्यमंत्री ने उनको ध्यान से सुना नहीं है तो मैं तो समझता हूँ कि मुसलमानों के साथ बहुत बड़ा छल हुआ है, छलावा हुआ है। और हम लोगों की जो उम्मीदें थी वो उस पर पानी फिर गया। कम से कम एक परंपरा चली आ रही थी जो भारतीय जनता पार्टी को हम इलेक्ट कर रहे हैं, हालांकि दोषी भारतीय जनता पार्टी भी है, क्योंकि वो लोग भी क्या है कि इसको तासुब की नज़र से देखते थे और वो भी मुख्य धारा का हिस्सा नहीं मानते थे और उन्होंने हमारे मांग को बिल्कुल से नज़रअंदाज कर दिया था। तो हम लोगों से सरकार से जो उम्मीद थी कि भाई कम से कम हमारा मानदेय तो बढ़ाते, और मानदेय बढ़ाने के लिए भी मतलब हमें ये देखिए, नो अपील नो दलील। आज हम लोग जब भी एजिटेशन करते, मुजाहिरा करते, प्रदर्शन करते, उसमें सरकार का कोई भी प्रतिनिधि हमारे ज्ञापन को लेने को तैयार नहीं होते।
ठीक है अमीन साहब, मैं फिर से आऊँगा आपके पास में। जो जिम्मेदार लोग हैं, हालांकि कांग्रेस की तरफ से नहीं है, जिनकी जवाबदेही बनती थी, हमीद खान मेवाती साहब। हमीद साहब, सवाल ये है कि संघर्ष आज का नहीं है। आ, बिल्कुल बजट के अंदर जो इनको उम्मीद थी, इन इनको इंतज़ार था कि बजट के अंदर इनके लिए कोई प्रावधान किया जाएगा, नहीं हुआ, इंतज़ार करते रह गए। लेकिन सरकार आपकी भी रही, पाँच साल आपने भी शासन किया, मैं सोलह साल कह रहा हूँ, अमीन साहब कह रहे हैं सोलह साल से भी ज़्यादा हो गए। तो ऐसे में भाजपा की भी दो बार सरकार आई, कांग्रेस की भी आई, आपको नहीं लगा कि इनके लिए कुछ करना चाहिए? क्योंकि सात से नौ हज़ार रुपये इनका महीने का मानदेय है और बहुत सारे नौजवान तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसी के ऊपर अपनी आजीविका चला रहे हैं।
राजस्थान में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, हमने इनकी मांग भारतीय जनता पार्टी की सरकार में भी माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने, माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने रखी थी, क्योंकि आमीन साहब और इनका प्रतिनिधिमंडल कई बार हमसे भी मिला, हमारे अध्यक्ष जी से भी मिले और हमने इन बात को बड़ी जोरदारी तरीके से रखा। इनके वेतन को बढ़ाने के लिए भी हमने उनके सामने मांग रखी। जो हमारी सरकार में जब बजट पेश किया गया था तो उनके लिए हज़ार रुपये की जो उन्होंने राशि बढ़ाई, उसके बावजूद भी हमने उनसे कहा कि ये कम है, बढ़नी राशि बढ़नी चाहिए, क्योंकि जो पैरा टीचर्स काम करते हैं अपने ज़िले से छोड़ के दूसरे ज़िलों में जाके काम करते हैं, उनको इतनी राशि में उनका घर गुजारा नहीं होता। राजस्थान के यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने हमको आश्वस्त किया था कि आगामी जो बजट होगा उसके अंदर इनके लिए हम वेतन भी इनका बढ़ाएंगे और जो इनको सुविधा पे जो इनको रख रखा है उसको भी हम परमानेंट करने का काम करेंगे। ले, लेकिन लेकिन 2018 में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस राजस्थान में नहीं बनी, हमारे समाज के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी से जो मुंह मोड़ा और जिस तरह से पचानवे परसेंट वोट अल्पसंख्यक समाज के लोगों ने कांग्रेस को दिया, और उसके बाद में आज जब बजट पेश हुआ, आज
रिजल्ट क्या रहा हमीद साहब? रिजल्ट की बात बताइए आप। आप ये कहना चाह रहे हैं हमीद साहब मेरी बात सुन, हमीद साहब मेरी बात सुने, हमीद साहब टू द पॉइंट, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अब आपकी सरकार बनती तो कर देते आप।
आज जब ये जब बजट पेश हुआ तो हमें भी उम्मीद थी कि राजस्थान की सरकार अल्पसंख्यकों के लिए कल्याण के लिए अच्छा बजट पेश करेगी, लेकिन उन्होंने कुछ भी इस बजट के अंदर पेश नहीं किया। राजस्थान की सरकार ने जो योजनाएं अलवर के लिए जो छात्रावास की बात की, वो माननीय मुख्यमंत्री जी वसुंधरा जी थी, उसके बाद भी उन्होंने की, लेकिन मदरसे के लिए जो आधुनिकीकरण के लिए बात, उससे क्या होता है? आधुनिकीकरण के काम के लिए तो हमारी सरकार ने ही काफ़ी काम किया था। पैरा टीचर्स का मामला जब आया, मैं वही बोल रहा हूँ सर, पैरा पैरा टीचर का हम, हम चाहते थे कि पैरा टीचर्स का जो मामला था हमारी सरकार में जो पेंडिंग रह गया था, उस इस सरकार को उसके लिए काम करना चाहिए था, इनका वेतन भी बढ़ाना चाहिए था।
हमीद साहब मेरे पूछे गए सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं आप। मैं आपसे जो सवाल पूछ रहा हूं कि आपकी सरकारें भी गुजरी हैं।
जो सुविधा पे हमारे पैरा टीचर
अमीर साहब, आपकी सरकार ने तो ढाई हजार कंप्यूटर पैराटीचर की भर्ती की फाइल को रद्द कर दिया है, और आपकी सरकार ने भी छह हजार मदरसा शिक्षा सहायक भर्ती जो होनी थी परमानेंट, उस पर काम नहीं किया।
नहीं, हम नहीं नहीं हमारी सरकार ने अल्पसंख्यक जो कल्याण की योजनाएं थी उसमें मदरसा के लिए भी अच्छा काम किया। हमारे जो पूर्व में जो चेयरमैन थी उन्होंने भी काम किया। और मैं आपको
नहीं, बिल्कुल नहीं किया।
ठीक
बताना चाहता हूँ,
आपकी पूरे चेयरमैन तो अलग थी, वो तो वो तो भ्रष्टाचार में लिप्त थी।
है, ठीक है, ठीक है, अमीन साहब फिर चाहूंगा, सादिक साहब, सादिक साहब, सादिक साहब, अमीन साहब तो सवाल को छू के निकल गए, उन्होंने जो है वो पॉइंट टू पॉइंट जवाब दिया नहीं। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या आप ये कह के अपना पल्ला झाड़ लेंगे कि वर्तमान सरकार ने इनसे पिंड छुड़ाया, आपने नहीं छुड़ाया, आपकी मंशा थी करने की, सरकारें आपकी एक बार नहीं एक बार से ज़्यादा आई हैं, आप चाहते तो कर सकते थे।
ये जो 10 करोड़ रुपए दिए हैं इस सरकार ने बजट में मदरसों के आधुनिकीकरण के लिए, मैं समझता हूं कि एक मदरसे के हिस्से में शायद छः सात हज़ार रुपए आए होंगे। ये ऊंट के मुंह में जीरे की तरह से है, चाहे वो बीजेपी की सरकार रही हो चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही हो। मैं दोनों सरकारों से कहना चाहूँगा कि आप इनका नियमितीकरण कीजिए, वैधानिक दर्जा दीजिए मदरसा बोर्ड को आप, ताकि इनका संघर्ष खत्म हो। आज जो छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार रुपये महीना इनको मिल रहा है, ये राजस्थान के मुख्यमंत्री का अगर आप जोड़ेंगे महीने की उनकी सैलरी और उनके फंड्स, तो शायद उनका एक घंटे का खर्चा होगा।
सादिक साहब, मैं पूछ के आ रहा हूँ, आप दोनों ही जो है वो जवाब कुछ और दे रहे हैं। आप इस सरकार से कह रहे हैं कि इनका जो है वो मानदेय भी बढ़ाए, इनको जो है नियमित भी करे, आपके कार्यकाल के अंदर गंभीरता नहीं थी, आपने नहीं किया।
नहीं, गंभीरता पूरी रही है, मगर किन वजूहात से वो फाइलें रुकी हैं, कहां जाकर वो अटकी हैं। यूनुस खान साहब ने भी उसमें काफ़ी संघर्ष किया, वसुंधरा जी भी चाहती थी कि इसको वैधानिक दर्जा, दर्जा दे दिया जाए, मगर वो हो नहीं पाया वो काम।
रोका किसने फिर? रोका किसने? रोका किसने सादिक साहब?
सादिक साहब, मैं, मैं एक भी राशि साहब मैं बताऊं आपको, इनकी सरकार की एक उपलब्धि मैं बता दूं आपको। आपकी सरकार ने एक काम किया कि एक तो पुलिस की जांच करवा दी मदरसों की, और आपकी सरकार की दूसरा सुन लो काम, काम सुन लो आपको, अरुण चतुर्वेदी साहब आपके अकलियत के वजीर थे और आपकी मेहरुनिसा टाक जो मदरसा बोर्ड की चेयरमैन थी, क्या उपलब्धि है?
मैं, मैं, मैं आपको बताऊं कि जो 10 करोड़ रुपए का जो ये फंड ashokgehlot जी ने दिया है,
आप एक भी तो भर्ती नहीं कर पाए, एक भी पैरा टीचर के कल्याणकारी काम नहीं कर पाए, सिर्फ गबन घोटालों में मुब्तला रहे और अब आप कांग्रेस को इलेक्ट करो।
ये जो 10 करोड़ रुपए जो आपको, जो 10 करोड़ रुपए आपको मिले हैं, जो 10 करोड़ रुपए आपको मिले हैं, ये वसुंधरा जी ने हमेशा 20, 22, 25 करोड़ रुपए आपको एनुअल दिए हैं। ये आप जानते हैं इस बात को खूब अच्छी तरह से। पिछले बजट में 25 दिए हैं।
ठीक है फारूक साहब, फारूक साहब, आपने लंबे समय से ऐसे मामला, ये जो है मदरसा पैराटीचर्स के मामलों को कवर किया है, इनके संघर्ष को आपने बहुत करीब से देखा है। आपको क्या लगता है फारूक साहब, कहाँ कमी रह गई? विल पावर की कमी है, करना नहीं चाहते, या फिर इसके अंदर वाकई तकनीकी त्रुटियां हैं?
देखिए, बात यह है कि पहली चीज़ तो यह है कि न तो कोई तकनीकी त्रुटि है और न कोई ऐसा सिस्टम की प्रॉब्लम है। सबसे बड़ी चीज़ है जो हमारे भाई सादिक साहब और हमीद भाई ये बता नहीं पा रहे हैं या कांग्रेस के प्रवक्ता आए नहीं हैं। हकीकत तो ये है कि पूरे एपिसोड को अगर देखा जाए तो ashokgehlot साहब की और वसुंधरा जी की दोनों की ही नीयत में खोट था।
दोनों ने ही इनको ही नहीं किसी भी संविदा कर्मी को स्थायी करने के लिए उनका एक सम्मानजनक मानदेय बढ़ाने के लिए मामले में दोनों की ही नीयत सही नहीं थी। दोनों को अच्छी गवर्नमेंट मिली, एक दस साल पूरा करके चली गई हैं, दूसरी तीसरी बार आई हैं, आए हैं। उससे पहले अगर हम देखें कि पूरे भारत के अंदर ये संविदा कर्मी नाम की जो शोषण की चक्की सबसे पहले राजस्थान में स्थापित हुई थी और इस चक्की की स्थापना करने वाले आदरणीय ashokgehlot साहब थे, जिन्होंने 98 के अपने कार्यकाल में इसकी चक्की की स्थापना की। और राजस्थान के हजारों हजार जो शिक्षित प्रशिक्षित बेरोजगार लड़के लड़कियां थे उनको इस चक्की के हवाले कर दिया, इस शोषण के कारखाने के हवाले कर दिया, हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये में। और वो बढ़ते बढ़ते कहीं पाँच हज़ार हो गए, कहीं सात हज़ार हो गए, कहीं बारह हज़ार, कहीं आठ हज़ार, अलग अलग डिपार्टमेंट में। ये सारा का सारा जो नए लड़के लड़कियां थे, जो बेरोजगार थे, रोजगार की तलाश में थे, उनको क्रैश करना था, उनको बर्बाद करना था, उनके फैमिली को बर्बाद करना था। मैं इसमें कोई विरोध और समर्थन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि एक बीएड किया हुआ पैरा टीचर है या कोई अन्य अन्य सुविधा कर्मी है जो बीएड किया हुआ कहीं पढ़ा रहा है, तो वो पाँचवीं क्लास छठी क्लास तक पढ़ा रहा है, वो ग्रेजुएट है, बीएड किया हुआ है, वही डिग्री ग्रेजुएशन की और बीएड की एक थर्ड ग्रेड के सेकंड ग्रेड के मास्टर के पास है जो स्थायी है, वो पचास पैंतालीस हज़ार साठ हज़ार रुपये ले रहा है, वो पाँच हज़ार और छः हज़ार रुपये में पढ़ा रहा है। वही बच्चे हैं। आप पे भेदभाव की भी एक पराकाष्ठा होती है जो यहाँ है इस मदरसा ए, सरकारों के अंदर। और जब वो भाई जो पैंतालीस हज़ार पचास हज़ार रुपये महीने के लेके आता है, ये भाई दूसरा है उसी का सगा भाई परिवार का घर में ये सुनता है।
लेकिन फारूक साहब, किसी एक सरकार को दोष नहीं दिया जा सकता इसमें।
दोनों सरकारें बराबर हैं। गहलोत साहब ने सबसे ज़्यादा, मैं कह रहा हूँ कि ये शिक्षित प्रशिक्षित बेरोजगार लड़के लड़कियां हैं, इनके फ्यूचर का मर्डर किया है गहलोत साहब ने, वसुंधरा जी उस मर्डर में सहायक बनी है।
और ये लगातार पिछले 16 साल से मांग कर रहे हैं कि इन्हें नियमित किया जाए, लेकिन दोनों सरकारें आई और गई, किसी ने अब तक इस मामले में, इस दिशा में कुछ ठोस कदम नहीं उठाया। मकसूद साहब, आप आ, कुछ कहना चाह रहे थे, ये इतना लंबा संघर्ष है, अभी भी आपको उम्मीद है आ, कि ये संघर्ष जो है अपने मुकाम तक पहुंचेगा?
जी मिल, मुझे बिल्कुल उम्मीद है। देश आज़ाद हुए लगभग सत्तर साल हो गए, पचास साल कांग्रेस ने शासन किया और बीस साल लगभग बीजेपी ने शासन किया। अल्पसंख्यक समुदाय ने कांग्रेस को भी वोट दिया और बीजेपी को, ऐसी बात नहीं, बीजेपी को वसुंधरा के नाम पे वोट दिया। लेकिन पिछले बीस साल से तकरीबन जो राजस्थान में मदरसा बोर्ड नाम की एक संस्था का गठन किया, उसमें एक प्रशिक्षित युवाओं को, ऐसी बात नहीं पूरी क्वालिफिकेशन रखने वाले बीए बीएड उनको लगाया गया। पूरा प्रॉपर जो गवर्नमेंट का जो चैनल होता है, बाकायदा उनकी मेरिट निकाली गई, उनकी भर्ती की गई, उनको अल्प मानदेय पर एक उम्मीद के साथ कि अल्पसंख्यक समाज में शिक्षा का बहुत ही बहुत ही कमी है, इस शिक्षा शिक्षा को पूर्ति करने के लिए पैरा टीचरों की भर्ती की गई। भर्ती होने के साथ साथ ashokgehlot साहब आते गए, वसुंधरा जी आती गई, ऐसे इनका एक आना एक जाना चलता रहा। लेकिन हर सरकार में हमने आंदोलन किए, धरने किए, प्रदर्शन किए, ज्ञापन दिए, यहाँ तक कि जितने मुस्लिम एमएलए हमने उनको भी खूब ज्ञापन दिया, उनको हमारी बात खूब हो जाई। लेकिन हमें हमें इस बात पर बड़ी कटु सत्य है या बड़ी विडम्बना होती है कि जो एमएलए मुस्लिम वोटों पर जीतकर विधानसभा में जाता है, वो मुसलमानों के इशू पे बिल्कुल मौन धारण होकर बैठ जाता है। हमें बड़ी अचरज होता है, या तो वो पार्टी से डरता है या वो देखता है अगर मैं मुस्लिम समाज के इशू विधानसभा में उठाऊंगा तो मेरे नंबर कम हो जाएंगे और मुझे पार्टी में दरकिनार कर दिया जाएगा। हम ये जानना चाहते हैं कि जब आप टिकट लेकर, टिकट चाहे कांग्रेस से लो चाहे बीजेपी से लो, जब टिकट लेकर समाज में आते हो और समाज में अपने नुमाइंदगी का ढोंग रखते हो और समाज से वोट मांगते हो, समाज जो है बढ़ चढ़ कर जब वोट देता है, लेकिन जब जीतने के बाद इसी समाज से आप मुंह मोड़ लेते हो तो ये कब तक चलेगा? और मैं एक बता देना चाहता हूँ जनमंच के माध्यम से कि आप ये बेरुखी करना चाहोगे तो हमने वो वक्त भी देखा है कि विहीन मुस्लिम विधानसभा भी हम कर देंगे। हम लोगों को फिर आपसे तको भी नहीं रहेगा, हम लोगों को आपसे बिल्कुल उम्मीद भी नहीं रहेगी। आप ये मत समझो। और ये जो बजट था, हमें मुख्यमंत्री से बड़ी उम्मीद थी, हमें सुना है कि राजस्थान के गांधी कहलाते हैं, लेकिन इन्होंने वही वाली बात है कि ढाई के तीन पाँच, अट्ठानवे परसेंट वोट लेकर भी इन्होंने दो परसेंट भी अल्पसंख्यक समाज को नहीं दिया।
ठीक है सर। आ, इस्लाम साहब, कब से आप जो है वो आ, मदरसा पैरा टीचिंग आप कर रहे हैं, किस तरह की दिक्कतें आपको आती हैं, क्या आपकी आजीव, आजीविका जो है वो सिर्फ इसी पर निर्भर करती है या पैरेलल कोई और भी काम करते हैं?
जी, मैं 2011 से मदरसा पैरा टीचर सीपीटी हूँ मैं, और मेरी आजीविका सिर्फ इसी पे है। और सरकार से जो अभी आप बता रहे हैं वैसे धरना प्रदर्शन 2011 से चलता आ रहा है, लेकिन कुछ सुनवाई नहीं हो रही है। सैलरी भी टाइम पे नहीं आती है। सैलरी भी जैसे सर ने अभी बताया कि ऊँट के मुंह में जीरा वैसे ही है। नए स्कूल मदरसों में कोई फैसिलिटी है, मदरसों में बच्चों को, बच्चों के लिए मांग करते हैं वो पूरी नहीं होती, हमारे लिए मांग करते हैं वो पूरी नहीं होती है। सरकार कोई सुनती नहीं है। हर सरकारों में बराबर हम धरना प्रदर्शन करते आ रहे हैं, मांगे रखते हुए आ रहे हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। कहाँ जाएं अब, कहाँ जाके हमारी हम मांगे बनवाएं, हम बताइए आप।
इस्लाम साहब, कितना मुश्किल होता होगा सात से नौ हज़ार के बीच में जो मानदेय आपको मिलता है?
बहुत मुश्किल है, हमारा ही काम पूरा नहीं हो रहा, बच्चों का, अब बच्चों का पेट कैसे भरे, अब आप ही बताइए अब।
ठीक है सर।
सर, ashokgehlot सरकार से हमारे को बजट में बड़ी उम्मीद थी, हमारे को बजट में बिल्कुल भी कुछ भी नहीं मिला, सबको निराशा मिली। ये ऐसा अत्याचार हमारे साथ क्यों हुआ? जब आंगनबाड़ी वालों का मानदेय बढ़ा तो हमारा क्यों नहीं बढ़ाया गया? ऐसा भेदभाव क्यों किया गया हमारे साथ? हम इतने अल्प मानदेय में काम कर रहे हैं पंद्रह बीस साल से, तो ऐसा शोषण हमारे साथ क्यों किया जा रहा है?
एक तरफ जो है वो हमीद साहब, मैं सादिक साहब आपसे पूछना चाहूँगा कि भारत सरकार भी बात करती है, भारत सरकार ने कहा भी और विज़न भी बड़ा साफ है उनका कि मुसलमानों के एक हाथ में कुरान हो और एक हाथ के अंदर लैपटॉप हो, तो इस विज़न को आगे तक पहुंचाने के लिए, आखिरी पंक्ति में खड़े मुसलमान तक पहुंचाने के लिए ये स्थिति बेहतर होनी चाहिए। अगर ये स्थिति बेहतर होगी तभी उसके हाथ में एक कुरान होगा और दूसरे में लैपटॉप।
जी बिल्कुल, मैं आपके चैनल के ज़रिए एक बात ज़रूर रखना चाहूँगा कि ashokgehlot जी की जो सरकार है ये सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटी की वोट, वोटों की वजह से बनी है। आप पूरा अगर चुनाव के नतीजे उठा के देखेंगे तो दोनों पार्टीज़ में विधानसभा विधानसभा के चुनाव के नतीजों में सिर्फ डेढ़ लाख वोटों का अंतर है पूरे राजस्थान की 200 विधानसभा सीटों पे। और ये मैं कहना चाहूँगा कि ये जो आठ या नौ जो माइनॉरिटी के जो एमएलए जीते हैं, यही नहीं जीते माइनॉरिटी की वोटों की वजह से, बल्कि कांग्रेस के पूरे एमएलए जितने हंड्रेड जीत कर आए हैं, ये सिर्फ मुस्लिम समाज की वजह से जीते हैं। जिस दिन ये समाज इनसे हाथ खींचेगा, ये वापस इक्कीस पर जाकर सिमट जाएंगे। जहाँ तक सेंट्रल गवर्नमेंट की बात है, मैं उनके सामने भी ये बात रखना चाहूँगा कि आपने जो पाँच हज़ार करोड़ बच्चों को जो स्कॉलरशिप की बात की है देने की, वो पिछले जो हमारा जो पाँच साल का जो टर्नओवर था मोदी साहब का, उसके अंदर जो बजट जो लैप्स होने जा रहा था उसको भी इसमें जोड़ा जाए और उन पैसों को इसमें जोड़ के और ये इनका बजट दो गुना किया जाए। हमारे बच्चे जो स्कॉलरशिप के लिए दर दर भटक रहे हैं और ख़ासतौर से हायर एजुकेशन की स्कॉलरशिप जो रोक दी गई है राज्य सरकार द्वारा, उसको भी डबल किया जाए, उस स्कॉलरशिप को वापस जारी किया जाए। swalehmuhammad साहब से हमारा एक डेलीगेशन जाके मिला, मगर उन्होंने कुछ इसमें किया नहीं है।
और भी नौजवान हमारे साथ बैठे हैं। फारूक साहब, आप जवाब दीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
बड़ी दर्दनाक बात है कि बच्चा कुरान और लैपटॉप लेके बैठेगा कहाँ पर? शहरों में तो हो सकता है ज़मीनों की किल्लत हो, गाँवों में और कस्बों में बेशुमार ज़मीनें पड़ी हैं। दोनों सरकारों ने, चाहे वसुंधरा जी की हो चाहे गहलोत साहब की हो, पिछले 20 साल में मदरसा बोर्ड की ये भर्तियां होने के बाद किसी मदरसे को एक स्क्वायर गज ज़मीन नहीं दी है। एक एक चटाई पे, टूटे कमरे के अंदर, कहीं मस्जिद के अंदर, कहीं छोटा पुराना मदरसा है उसके अंदर बच्चे बैठे हैं। मैं एक चीज़ और कहना चाहूँ, आरटीई एक्ट पास हुआ था तो उसमें प्राइमरी स्कूल, मिडिल स्कूल और सेकेंडरी स्कूल के लिए एक दायरा था कि इतनी किलोमीटर पे ये बनेगा, ये सरकार की ड्यूटी थी। एक मिनिमम प्राइमरी स्कूल बनती है, दो टीचर देने हैं। ये सारे के सारे लोगों को अशिक्षित रखना, रोजगार नहीं देना, ये पूरा षड्यंत्र था। इसके अंदर दोनों पार्टियां बराबर की मिली हुई हैं। ashokgehlot साहब और वसुंधरा जी बराबर के दोषी हैं, इनके बड़े नेता भी दोषी हैं। मुस्लिम एमएलए की जब हमारे भाई ने बात की थी, मुस्लिम एमएलए की कोई हैसियत नहीं है, चाहे वो पार्टी कांग्रेस की हो चाहे बीजेपी की हो, वो अपने चीफ मिनिस्टर से बात ही नहीं कर सकते किसी मुद्दे पर, और उन्होंने की भी नहीं।
ठीक, ठीक है, आपके पास में भी एक नौजवान बैठे हैं, आप भी आ, पैरा टीचिंग करते हैं मदरसे में?
मदरसा पैरा टीचर की जो स्थिति है आज, शायद वो बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मदरसा पैरा टीचर एक मज़दूर भी शायद रोज़ के सात सौ रुपये और पाँच सौ रुपये अपने घर लेकर जाता है, लेकिन आज मदरसा पैरा टीचर सिर्फ पाँच हज़ार, तीन हज़ार, यहाँ तक कि जब हम स्टार्ट हुए थे वहाँ से तीन हज़ार से स्टार्ट हुआ था और आज सात साल में सिर्फ सात हज़ार रुपये, यानी हमारे घर का गुजारा भी हम बहुत मुश्किल से चला पाते हैं। फुल एजुकेटेड हैं, एम ए, बी एड सभी पैरा टीचर्स हैं, लेकिन आज वो कहीं दूसरी जगह भी काम नहीं कर सकते। ऐसी कड़ी में फंस चुके हैं कि इसको छोड़ भी नहीं सकते और दूसरी जगह काम भी नहीं कर सकते। तो ये जो स्थिति एक सरकार ने हमारे सामने पैदा कर दी है, ये बहुत ही दयनीय स्थिति है। सरकार चाहे कोई सी भी हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सरकार वही अच्छी है जो हमारे हक़ में फ़ैसला करेगी और हमारे लिए लड़ेगी। तो मैं यही कहना चाहूँगा, सरकार सब जानती है पर करना कुछ नहीं चाहती।
ठीक है, आप पीछे करिए माइक।
मैं नदीम सिद्दीकी मदरसा पैरा टीचर हूँ।
जब से मदरसा पैरा टीचर की नौकरी मैंने ज्वाइन की है तो मुझे कुछ कुछ समझ में आने लगा है। जो वर्तमान मुख्यमंत्री ashokgehlot जी ज़्यादातर मसीहा बने फिरते हैं, मुसलमानों के एक तरीके से मसीहा के नाम से जाने जाते हैं। तो मैंने इनका जो एनालिसिस जितना अपनी लाइफ में किया है, पिछली गुज़िश्ता 2012-13 का गहलोत सरकार का जो बजट था उसमें 2500 कंप्यूटर भर्ती, 6000 मदरसा शिक्षा सहायक भर्ती, मतलब मदरसे के लिए बहुत सारी इन्होंने बाढ़ सी लाई थी, मदरसों के लिए बड़ी बड़ी वैकेंसियाँ निकाली थी और सरकार चली गई थी। उसके बाद पाँच साल बीजेपी की सरकार आई और बीजेपी ने भी कुछ खास मदरसों के लिए नहीं किया और वापस गहलोत सरकार लौट के आ गई है और वो भर्ती यों की तो अभी तक जगह पे पड़ी हुई है और सरकार ने अपने पहले बजट में दिखा दिया अपना चेहरा कि वो लास्ट बजट में सिर्फ वोट पाने के लिए मुसलमानों को लुभाती है, मदरसों के लिए काम करती है। बाकी आज जब काम करने का वक्त आया तो अपने पहले बजट में पूरे मदरसों को, पूरी माइनॉरिटी को बिल्कुल सरे से नकार दिया गया है। तो इससे मुख्यमंत्री की क्लियर एक फेस जो है, उनका पीछे छुपा हुआ फेस हमारे सामने पता चल चुका है कि उनको मदरसे के लिए कोई काम नहीं।
ठीक है, आपने जब धरना दिया, विधानसभा का जब आपने घेराव किया, ज्ञापन दिया होगा, किस तरीके का आश्वासन मिला, क्या बात हुई आपकी सरकार के साथ?
2013 से मैं मदरसा पैरा टीचर में लगा हूँ, तब से लेके आज तक हम हर बार धरना देते हैं। मदरसा बोर्ड का भी घेराव किया है, विधानसभा के घेराव किया है, बजाय आश्वासन के कुछ नहीं मिलता है। हर बार नेता हमें बुलाते हैं और अब की बार तो बात करना तक पसंद नहीं किया। आठ विधायक कांग्रेस के हैं, अब की बार बात करना तक पसंद नहीं किया। और आप कह रहे थे कि भारत सरकार की एक स्कीम है कि एक हाथ में कंप्यूटर होगा, एक हाथ में जो कुरान होगी और लास्ट पंक्ति में बैठा होगा मुसलमान, उसको भी लाभ मिलेगा। हम, मैं कहता हूँ कि फर्स्ट पंक्ति में तो हम बैठे हैं, हमें नहीं मिला तो लास्ट पंक्ति वाले को क्या आस कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी दयनीय स्थिति है।
चर्चा को जारी रखेंगे, बहुत सारे मेहमान हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी सुनेंगे। जनमंच में आज चर्चा चल रही है मदरसा पैराटीचर्स पर और उनके संघर्ष पर। बहुत सारे नौजवान यहाँ पर सालों से मदरसा के अंदर पैरा टीचिंग कर रहे हैं, लेकिन अभी भी उनका संघर्ष जारी है, लेकिन उम्मीद नहीं हारे हैं। उन्हें लगता है कि बहुत जल्द सरकार उनकी सुनवाई करेगी और जो है उनके मानदेय ना केवल बढ़ेगा बल्कि नियमित भी होंगे। और कुछ मदरसा पैराटीचर्स से बात करते हैं।
हमारी स्थिति है इस वक्त पैरा टीचर की, वो बहुत दयनीय अवस्था में हम लोग हमारा जीवन यापन कर रहे हैं। एक हमारी अवस्था ऐसी हो चुकी है कि एक जो बॉन्डेड लेबर होता है, मतलब एक मजदूर होता है, उससे भी दयनीय अवस्था हम लोग जीवन यापन कर रहे हैं। मैं आपको एक छोटा सा मेरा एक आर्थिक स्थिति का उदाहरण देना चाहता हूँ कि मेरी बच्ची एक स्कूल में पढ़ती थी और मैंने थी का यूज़ इसलिए किया क्योंकि मेरी मदरसे की तनख्वाह काफ़ी टाइम से नहीं आई, किसी कारणवश मेरी मदरसे की तनख्वाह अटक गई थी। तो मेरी बच्ची, बच्ची जब स्कूल गई तो उसको स्कूल से नोटिस आया कि आप अपनी बच्ची की फ़ीस जमा नहीं कराएंगे तो हम आपकी बच्ची को निकाल देंगे आपके स्कूल से। तो मेरी बच्ची को स्कूल से निकाल दिया गया। तो मैं मेरी बच्ची को एक सरकारी स्कूल में लेके गया एडमिशन कराने के लिए।
हमारे मोहल्ले में है एक स्कूल। तो जब मैं मेरी बच्ची को स्कूल में लेके गया और मैंने मेरी बच्ची से कहा, मेरे टीचर से कहा कि साहब मेरी बच्ची को आप अपने सरकारी स्कूल में दाखिला दिला दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि आपने अपनी बच्ची को क्यों उठाया है स्कूल से? तो मैंने कहा साहब मेरी अवस्था, मेरी पोजीशन अब ऐसी नहीं है कि मैं मेरी बच्ची को इसमें पढ़ा सकूँ प्राइवेट स्कूल के अंदर, क्योंकि मेरी तनख्वाह बहुत कम आती है और मेरे घर का गुजारा बड़ी मुश्किल चलता है, तो मैं प्राइवेट स्कूल में मेरी बच्ची को नहीं पढ़ा सकता। तो उन्होंने कहा ठीक है, हम आपकी बच्ची का दाखिला इसमें कर लेंगे। तो मैंने कहा साहब कर लीजिए। कि मैंने उनसे पूछा आपके यहाँ फ़ीस नहीं लगती? उन्होंने कहा सर हमारे यहाँ कोई फ़ीस नहीं लगती, आपकी बच्ची निःशुल्क पढ़ेगी, लेकिन आपको आपकी बच्ची का दाखिला देने लेने के लिए छः सौ रुपये फॉर्म का चार्ज देना पड़ेगा। तो आप ये देखिए कि मेरी हमारी अवस्था ऐसी थी कि ख़ास तौर पे मेरी अवस्था कि मेरे पास छः सौ रुपये भी देने को नहीं थे। तो मैंने उन उन प्रिंसिपल साहिबा से कहा कि मैडम मेरी अवस्था नहीं है कि मैं मेरी बच्ची के लिए छः सौ रुपये भी दे सकूँ। तो उन्होंने कहा साहब ऐसी क्या बात है जब छः सौ रुपये भी दे नहीं सकते। तो मैंने उनसे कहा कि मैडम मैं पैरा टीचर हूँ। बस ये बात सुनते ही जैसे उन्होंने कहा पैरा टीचर आप मदरसा पैरा टीचर। मैंने कहा जी हाँ मैडम मैं मदरसा पैरा टीचर हूँ। आप देखिए प्रिंसिपल मैम ने छः सौ रुपये खुद ने निकाल के जमा करा दिए।
अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस संघर्ष का, ठीक है,
देखिए ये मेरी अवस्था थी साहब, ये मैं मेरी दयनीय अवस्था बता रहा हूँ कि एक प्रिंसिपल ने मेरे छह सौ रुपये जमा करा दी कि बेटा हम जानते हैं तुम्हारी अवस्था क्या है।
ठीक ठीक है। कुछ और भी लोग हमारे साथ हैं। आप कब से काम कर रहे हैं, किस तरह की दिक्कतें आपको जो आ रही है, क्या कहना चाहते हैं सरकार से?
लगभग छः सात साल से हूँ मैं और सरकार से तो लगभग मेरे भाई और सबने बात कर ही रहे हैं, फिर भी मैं अपनी बात अपने उन जो मेरे मुस्लिम संगठन या जो अन्य तंजीमें हमारी जो चलती है, उन लोगों ने भी कभी हमारा साथ आकर नहीं दिया। अगर वो लोग भी कुछ हमारा साथ आकर देते तो शायद हमारे लिए कुछ कर पाते। कभी भी हमारे साथ में वो लोग नहीं जुड़े हैं। मैं उनसे कहना चाहूँगा, गैरों की गुलामी को किया तस्लीम तूने, मुझे तुमसे गिला है, उनसे क्या करूँ। मुझे उन लोगों से गिला है जो हमारे बने हुए हैं कि हम रहबर हैं आपके, लेकिन कभी उन्होंने हमारा साथ नहीं दिया।
रहबर जो आपके रहबर हैं,
हम केवल पैरा टीचर्स ही इस लाइन में आगे बढ़ते रहे। सर मैं छठे चरण का पैरा टीचर हूँ और सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट से आमेर में मैं यहाँ पर ड्यूटी दे रहा हूँ। सात हज़ार रुपये सैलरी वो भी अब हुई है। आप अंदाज़ा लगाइए सर, तीन चार हज़ार रुपये जो तो महीने का मेरा रेंट चला जाता है, लाइट का बिल वगैरह। मतलब मैं अपने बच्चों को अच्छी तालीम तो बहुत दूर की बात है, मेरे मदरसे की जो कोर्स जो आता है प्राइवेट कोर्स, मतलब कॉपी किताबों की टेक्स्ट बुक की अगर बात करें, वो भी मैं उनको नहीं दे पाता हूँ। तो ये बहुत बड़ी विडम्बना है। इस सरकार से बहुत उम्मीदें थी, पिछली वसुंधरा सरकार से भी बहुत उम्मीदें थी, लेकिन वो उम्मीदों को पूरी नहीं कर पाई है। मैं अपने उन मुस्लिम एम एल एज़ को या उन सारे एम एल ए, मैं एम एल एज़ को अपना मुस्लिम एम एल ए नहीं कहूँगा, मैं सारे एम एल ए हैं वो सारे ही हमारे हैं। हमने सबको वोट दिया है, सबको जिताया है, इसलिए सरकार को, मैं सारी पूरी सरकार को, सारे एम एल ए, क्योंकि हमने सबको वोट दिया है, तो मैं उन सभी से मुखातिब होकर कहना चाहता हूँ कि आप हमारी इन चीज़ों की तरफ गौर कीजिए।
हाँ सिर्फ मुस्लिम एमएलए क्यों, सरकार को?
ये दस हज़ार का जो हमें ये ऊँट के मुंह में जीरे के सामान जो ये पक, दस करोड़, सॉरी दस करोड़ का जो पकड़ा है और ये सात हज़ार रुपये सैलरी देते हैं, तो मतलब आप देख लीजिए इससे क्या हो सकता है। मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि हमारी तरफ गौर कीजिए इन बातों का।
ठीक है, ठीक है, आप खड़े होइए, संक्षेप में रखिएगा ना।
मैं सिर्फ ज़्यादा तो न बोल कर के संक्षिप्त में कहना चाहता हूँ कि पहले हमारे देश से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी राज कर कर रही थी और आज की जो सरकारें हैं वो हमारे पैरा टीचरों का शोषण कर रही हैं, वो इनडायरेक्ट रूप से शोषण कर रही हैं। आप देखेंगे कि हमारी जो हालत है वो हमें हमारा मानसिक शोषण भी किया जा रहा, हमारा आर्थिक शोषण भी किया जा रहा, और जिस उम्मीद से हम हम जो सरकार के लिए हमने जो किया है, उनको वोट देने का अधिकार जो किया है, आज उनके ऊपर भी बिल्कुल सही तरीके से वो नहीं बन पा रहे। जिस तरीके से हम कहेंगे कि बीजेपी जो है, बीजेपी एक तरीके से सांपनाथ है, तो उसी तरीके से कांग्रेस भी नागनाथ है। दोनों ही एक सिक्के के पहलू है। अगर हम तो ये चाहते हैं कि हमारे लिए सरकार वो है जो एक आम आदमी के लिए फ़र्क कर कर करके जो मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, उनका हक उनको दिया जाए। अगर हमारा हक अगर हमें नहीं दे सके तो वो सरकार एक तरीके से नाकारा कही जा सकती है। और जो हमें रोटी रोजी के लिए भी अगर दूसरे के सामने अगर हाथ फैलाने के लिए मजबूर कर दे, ऐसी सरकार को बड़े शर्म आने की बात है। और हमें सोचना चाहिए कि हमारे साथ में जो जुल्म हुआ है और एक तरीके से आर्थिक नुकसान हो रहा है, उसकी भरपाई करें।
ठीक है, मैं आप लोगों के पास एक एक बार बैठिएगा, मैं आप लोगों के पास आऊँगा। एक मोहतरमा है पीछे, आप भी संघर्ष कर रही होंगी, माइक उनको दीजिए, अपनी बात रखिए आप। आपका क्या नाम है, कब से पढ़ा रही हैं आप मदरसे में?
मेरा नाम समरीन है, मैं 2013 से मेरी ज्वाइनिंग है, पाँच साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए इतने अल्प मानदेय में। और सिर्फ यही परेशानी नहीं है, सिर्फ जाना, मैं टाइम टू टाइम जाती हूँ बच्चे के साथ। अमीन भाई ख़ुद मेरे मदरसे में आए हुए हैं, बिल्कुल हम मेहनत से पढ़ाते हैं, हम दो ही टीचर हैं और स्टूडेंट की संख्या बहुत ज़्यादा है हमारे मदरसे में और हम मेहनत से पढ़ाते आए हैं इतने अल्प मानदेय में। यही नहीं, इसके साथ हमें बुक्स लेने भी खुद ही जाना पड़ता है, बच्चे के साथ हम खुद ही बच्चों के लिए बुक्स भी खुद ही लेकर आते हैं, ख़र्चा भी खुद ही उठाते हैं। सिर्फ फर्स्ट टू फिफ्थ की क्लास एक ही रूम में बिठाकर हमें पढ़ाना पड़ता है। बैठने तक की है ना सरकार से हमें ना तो फर्नीचर की व्यवस्था है किसी चीज़ की, बिल्कुल ऐसे बच्चे पढ़ते हैं, संख्या ज़्यादा है, लेकिन हम स्कूल की तरह इतनी मेहनत से पढ़ाते हैं बच्चों को कि प्राइवेट स्कूल में भी क्या पढ़ाई होती होगी।
ठीक है,
मैं एक ही सवाल ज़मीनी हकीकत बयान करना चाहता हूँ कि जो वेतन हम लोगों को मिल रहा है, यदि ये वेतन किसी एमएलए, किसी मंत्री को दे दिया जाए और अगर वो इस वेतन में अपना गुजारा कर सके तो हम राज़ी हैं।
ठीक है,
मैं एमएससी बीएड हूँ, मैं प्रैक्टिकल में यकीन करता हूँ। अगर कोई एमएलए, कोई मंत्री इस वेतन में अपनी गृहस्थी, अपना गुजारा कर सके तो हम कर सकते हैं।
मैं 2011 से, यानी मुझे 9 साल हो गए पढ़ाते हुए। हम मेहनत तो पूरी करते हैं, सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड के बराबर करते हैं। जनगणना में भी हमारी ड्यूटीज़ लगती है, चुनाव तक में भी लगाई गई है कई बार।
और अभी पाँचवीं बोर्ड, आठवीं बोर्ड में भी ड्यूटीज़ लगती है हमारी। सारे काम तो हम सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड के बराबर करते हैं, पर सैलरी हमें उनके बराबर नहीं दी जाती। हमारा शोषण किया जाता है, हमारे मदरसे भी दूर दूर दिए जाते हैं, हमें पैदल आने जाने में परेशानी होती है बहुत। पेमेंट टाइम पे नहीं आता, पेमेंट इतना सा है कि चलता ही नहीं घर पे।
राजस्थान के गांधी जो कहलाए जाते हैं हमारे ashokgehlot जी से, हर सरकार आती है कमेटी का गठन करती है, उसमें महीने में दो चार मीटिंग्स है, साल में दो चार रख लेते हैं, फिर, फिर वो क्या करते हैं उसको अगली मीटिंग में ये डाटा मांग लिया, वो डाटा मांग लिया, इनकी ये मीटिंग्स कभी ख़त्म नहीं होती और इनका कार्यकाल पूरा होता जाता है और ये लोग कुछ करते नहीं हैं और फिर चुनाव आ जाते हैं और फिर चले जाते हैं। फिर तो एक नया घोषणा पत्र करेंगे, उसमें फिर वादा कर लिया जाएगा। ना इन्होंने हमारा मानदेय बढ़ाया है, ना नियमितीकरण किया है, और जो दूर अपने घर से लगे हैं लोग, ना उनका समायोजन करके उनको घर पे भिजाया जा रहा। तो मेरी आपके माध्यम से ये मांग है कि हमारा नियमितीकरण किया जाए।
पिछले छः सालों से मेरा जो शोषण हुआ है, मैं ये विश्वास रखता था और ये कार्य करता था कि चलो मदरसे में चले जाएंगे, उर्दू से अपन है ना कुछ अच्छे शिक्षक बन जाएंगे और एक परमानेंट होने की आस जगी थी। पिछले छः सालों से कई सरकारें आई और कई सरकारें गई, पर वही है कि मेरा पेट खाली है तो मैं दूसरों को कैसे पढ़ाऊंगा। वो लो जो कैसे जगी है उर्दू शिक्षक की, मैं चाहता था कि सारे उर्दू मतलब मेरे गांव में मैं ये चाहता था कि जितने भी बच्चे हैं वो उर्दू की तालीम लें और एक अच्छे उर्दू शिक्षक बने, पर जब मेरा ही पेट खाली है तो मैं कैसे पढ़ाऊंगा। एक जो शिक्षा की मैं प्रचार करना चाहता हूँ, प्रसार करना चाहता हूँ, उसमें मैं असफल हूँ क्योंकि मेरा पेट खाली है। आज मेरे दिल के छाले फूट जाते हैं कहते कहते और बताते बताते कि क्या हालत है हमारी इस चीज़ के लिए। छः हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये में हम कैसे पढ़ाते हैं, जब हमारे, जबकि मैं कपड़े और ये जूते मैं किसी के, मतलब मेरे बड़े भाई के मांग के पहन के आया हूँ ताकि मैं आप सब, आप सभी के सामने खड़ा रह सकूँ। आज ही हमारी ये हालत है, इसके ज़िम्मेदार ये, ये जो सरकारें हैं वो हैं और जितने भी नेतागण हैं ये सारी ज़िम्मेदार वो हैं। आज मैं बोल नहीं पा रहा इस चीज़ के लिए क्योंकि मेरे छालों में से टीस टपक रही है, मेरे दिल के छाले हैं वो फूट जाते हैं इस चीज़ के लिए। आज मुझ में जितना गुस्सा है उसके ज़िम्मेदार ये सरकारें हैं।
एक मदरसा पैरा टीचर का दर्द भी आपके सामने आया कि किन स्थितियों के अंदर उन्हें इस कार्यक्रम में आने के लिए भी संघर्ष करना पड़ा। आरको साहब, मैं आपके पास आऊँगा। सबसे पहले आप इस्लामिक स्कॉलर हैं, शिक्षाविद हैं, टीवी के जाने माने चेहरे हैं, आप अक्सर टीवी डिबेट के अंदर नज़र आते हैं, मुस्लिमों के हक में आवाज़ उठाते हैं, लेकिन आज मदरसा पैराटीचर्स में सिर्फ मुस्लिम टीचर्स नहीं है। आपने देखा यादव भी हैं यहाँ पर, पवन भी है यहाँ पर, बहुत सारे मुस्लिम टीचर हैं जो कि, अ, बच्चों को एजुकेशन दे रहे हैं, उर्दू की तालीम दे रहे हैं। आपने इनके संघर्ष में कभी इनका साथ दिया? और अगर नहीं दिया तो क्या वजह है कि, अ, ये इतने पिछड़े हुए हैं, इनके लिए क्या किया जाना चाहिए? सरकार से वार्ता आपकी होनी चाहिए।
देखिए, इस सिलसिले में मेरा ये कहना है मैं पिछली सरकार में मदरसा बोर्ड का मेंबर भी रहा हूँ और मैंने अपने ज़माने में जो कुछ मैं इनके लिए कर सकता था, मैंने कोशिश की है, सरकार से भी कोशिश की है और सरकार ने हमसे वादे भी किए थे कि हम बहुत जल्दी मदरसा बोर्ड को वैधानिक दर्जा दे देंगे, लेकिन वो नहीं दे सके और सरकार चले गई। फिर वसुंधरा सरकार के बाद वसुंधरा सरकार ने भी कि हाँ हम इसका संविधान बना रहे हैं, हम ये कर रहे हैं और नतीजा ही नहीं निकला, कुछ नहीं हुआ। अभी हम मुख्यमंत्री बनने के बाद मुख्यमंत्री जी से मिले इस चीज़ को लेकर के कि साहब मदरसा बोर्ड के अंदर जो पैरा टीचर हैं ये इस तनख्वाह से तो मकान किराया और अपनी खुद की रोटी भी नहीं खा सकते, बच्चे कैसे पालेंगे? और जो हमारे बच्चे हैं वो मैक्सिमम आठवीं क्लास तक मदरसे के अंदर पढ़ सकते हैं, उसके बाद दूसरी जगह वो पढ़ नहीं सकते हैं, इसलिए कि मान्यता नहीं है, मान्यता आठवीं क्लास तक की है। तो इसकी एक तो मान्यता बढ़ाई जाए और इसको जो है हमारे बच्चों जो छः हज़ार और सात हज़ार में जो हमारे पैरा टीचर पढ़ा रहे हैं और आप दूसरे टीचरों को चालीस हज़ार और पैंतालीस हज़ार देते हैं, आप खुद अंदाज़ा लगाएं। आप ये तो कहते हैं कि मुसलमानों में तालीम की कमी है, लेकिन मुसलमानों की तालीम की ठीक करने के लिए आप ना तो बजट देते हैं, ना आप इंतज़ाम करते हैं।
आरको साहब, आरको साहब, मैं आपको बीच में क्रॉस करता हूँ, एक मिनट, एक मिनट में रोकता हूँ मैं। राजस्थान के मुसलमानों में मुख्यमंत्री से सिर्फ और सिर्फ मिल्ली काउंसिल का डेलीगेशन ही मिला, बजट से पूर्व सुझाव लिया, लेकिन आरको साहब आपने पैरा टीचर्स की हिमायत नहीं करी है। आपने ये जो 10 करोड़ रुपए लिए ना मुख्यमंत्री मदरसा करे, आप जकात खरात की बातें करते हो नहीं आरको साहब, आप सिर्फ और सिर्फ मदरसा 10 करोड़ रुपए की बात करते हो आप, आप मदरसा बोर्ड पैरा टीचर की तो बात नहीं करते आप, आप इंतजामिया कमेटी की बात करते हो, आप आप सिर्फ इंतजामिया कमेटी की बात करते हो आरको साहब।
पैरा टीचरों का मेमोरेंडम लेके गए हैं, पैरा टीचरों ने हमें मेमोरेंडम दिया और हमने जाके मुख्यमंत्री को दिया। अब आप आगे की बात सुन लें, मुख्यमंत्री जी ने हमें ये वादा किया, ये वादा किया कि हम इसको संवैधानिक दर्जा देंगे और जब संवैधानिक दर्जा मिल जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली ये, ये दसवीं क्लास और बारहवीं क्लास तक के अंदर इनको वो मिलेगा। ये सारे हमसे वादे किए, लेकिन अब वादे कर हमारे हाथ में तो है नहीं, हमसे उन्होंने वादे किए, हमारा पूरा डेलीगेशन गया और हम पूरी तरह से वकालत करके आए। अब ये संतुष्ट नहीं है तो इनकी मर्जी है, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ हमारे तमाम पैरा टीचरों से कि खुदा के वास्ते आप अपनी कौम के लिए ये समझ करके काम कर रहे हैं कि चाहे कुछ मिले या नहीं मिले, लेकिन हमारी कौम पढ़ लिख करके आगे बढ़ जाए।
आप अपनी बात खत्म करिए, समय की कमी है, संक्षेप में रखिएगा।
2011 से कंटिन्यू हमारा शोषण कर रहा है, चाहे वो कोई भी लोग हो, किसी भी तरह के हो। हमारी जो तंजीम है और आज ये जो यहाँ पर आए हुए बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, इन्होंने हमारे लिए कुछ भी नहीं करा। हमेशा इन्होंने हमारी मांगों को दबाया है। ये कांग्रेस की बी टीमें हैं, इनको कुछ नहीं, इन्होंने कुछ नहीं करा हमारे लिए और हम इतने परेशान हैं जिसकी कोई हद नहीं। ना कांग्रेस ने हमारे लिए कुछ करा, ना ही बीजेपी ने हमारे लिए कुछ करा।
ठीक है फारूक साहब।
देखिए, अभी सीएम साहब के पास जो भी मुस्लिम डेलीगेशन कहीं से भी राजस्थान में गए थे, हकीकत ये किसी ने भी पैरा टीचर का अपने मेमोरेंडम में कोई नाम नहीं लिखा है, कोई नहीं लिखा है।
ठीक है सर, ठीक है, माइक खड़े हो जाइए, आप खड़े हो जाइए। ठीक है फारूक साहब।
बजट में पैरा टीचरों के लिए कुछ भी नहीं रखा इस सरकार ने।
और सरकार की बजट में के अलावा जैसे अभी मैं जिस मदरसे में पढ़ाता हूँ वहाँ बैठने की जगह भी नहीं है, है ना। और पास में सरकारी स्कूल को मर्ज कर दिया गया है, उसी गांव में थी, उसमें वो बिल्डिंग खाली पड़ी है। हम जाके कहते हैं डीओ को, वहाँ के पीओ को, सबको, तो भी नहीं सुनता है कि हम मदरसों को कोई बिल्डिंग नहीं दे, देंगे, किराया भी नहीं देंगे वो। यानी कहने का मतलब बैठने की जगह तक नहीं है।
मेरा नाम अजीमुद्दीन खान है, मैं छठे ये पाँचवें चरण का हूँ। 2011 में मेरी पोस्टिंग हुई थी। जब से मैं देख रहा हूँ, जब से मदरसों की हालत जो ख़राब है उसकी ज़िम्मेदार सिर्फ सरकारें हैं, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी कमी तो ये है वो मदरसा पैरा टीचर को कहीं से कहीं तक बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखती। यहाँ तक जैसे गवर्नमेंट के जो टीचर होते हैं एक एक लाख रुपए, सत्तर हज़ार रुपये ले रहे हैं और उनको आए दिन ट्रेनिंग करवाती है, कार्यशाला लगवाती है, लेकिन मदरसे पैरा टीचरों के लिए उनकी तरफ से कुछ नहीं है।
जो बजट में पैसा दिया गया है, अगर पूरे मदरसों के अंदर तीन हजार मदरसों में टॉयलेट और शौचालय भी नहीं बनेंगे इस पैसे से। और गहलोत सरकार अगर ये सोचती है बात हमें पता नहीं है, तो हम मुस्लिम के पिछड़े हुए वर्ग नहीं है, हम पढ़े लिखे वर्ग है, आपकी सारी पॉलिसी को जानते हैं, समझते हैं और आपको मुंह तोड़ जवाब भी देंगे अगर आपने इस बारे में कुछ नहीं किया। और आप हमारे से ये चाहते हो कि हम रोड पर उतरे, पटरियां उखाड़े, सरकारी संपत्ति का नुकसान करें, उस हद तक आप हमें लिया है और कल आकर हम ये करते हैं तो उसके जिम्मेदार सिर्फ आप होंगे, आप, हम नहीं। हम मेडिकल डॉक्टरों की तरह काम छोड़ के नहीं बैठे हैं, हम जो है लोगों की तरह सरकारी पट्टियां बांध कर काम नहीं छोड़ रहे, हम हमारा काम करते हैं, आपका खिलाफ करें, लेकिन आप हमारी अति हो चुकी है। अब गहलोत सरकार इस बात को समझ ले कि अब कुछ होगा तो बड़ा ही होगा, अब कोई छोटा मोटा नहीं होगा, या तो मदरसा बोर्ड बंद होगा या पैरा टीचर बंद होगा।
मेरा नाम मोहम्मद नवेद है, मैं टोंक से हूँ, जयपुर मेरी पोस्टिंग है। छः साल से मैं मदरसा पैरा टीचर हूँ। इसमें हमारे मदरसे में 400 बच्चे हैं और हम तीन पैरा टीचर हैं, जिसमें हमें सुबह साढ़े सात बजे से लेकर के एक बजे तक हमें बच्चों को पढ़ाना पड़ता है। और सरकार नाम मात्र पे हमें ऐसा पैसा दे रही है जिससे हमारा रूम का किराया, हमारा रहना रहना जयपुर में दुश्वार हो गया है। सात हज़ार दो सौ रुपये से कोई इंसान अगर जयपुर रहता है, वो भी रूम लेकर के रेंट का, तो क्या होगा उसका गुजारा, फिर वो अपनी फैमिली को कैसे आगे बढ़ाएगा।
मदरसा पैरा टीचर की ये नौकरी हमारे लिए जो है हमारे गले की हड्डी बनी हुई है, ना तो हम इसको निगल सकते हैं ना उगल सकते हैं। लेकिन मैंने ये तय किया था कि मैं इस बार ये नौकरी छोड़ दूंगा, लेकिन जब जैसे ही हम लोगों ने रमज़ान से पहले एक प्रोटेस्ट मदरसा बोर्ड के ऑफिस में किया था, उसका घेराव किया था, उस वक्त तो जो है हमारे ज़िम्मेदारों की मुलाकात जो है swalehmuhammad से हुई, तो उन्होंने बहुत ही उम्मीद के साथ ये बात कही थी कि आपकी जितनी मांगे सब मांगे पूरी की जाएंगी। तो जब ये बात मेरे सामने आई तो मैंने ये सोचा ठीक है और बजट का इंतज़ार किया जाए। लेकिन जब बजट हमने कल देखा तो बहुत मायूसी हुई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग अब खामोशी से बैठ जाएंगे। जैसा भाई ने कहा कि अब हम जो है इस बात को आगे बढ़ाएंगे और बड़े पैमाने पर अपने इस विरोध को जो है आगे ले जाएंगे।
ठीक है।
देखिए, जब
अपोजिट पार्टी होती है, अबरार अहमद साहब जो कि अभी सवाई माधोपुर से विधायक हैं, भाजपा की सरकार में थे, पैरा टीचर का उन्होंने पक्ष लिया था, बाकायदा फूलों की टोकरी देकर अखबारों में भी आया था। तो वो चीज़ विधानसभा जब सरकार बनी कांग्रेस की तब भी उन्होंने मुद्दा उठाया, वो तब ठीक था, अच्छा लगा था कि हाँ कोई हमारा साथ दे रहा है। लेकिन अब क्या हुआ, जब बजट आया तो बजट में नील बटा नील, पैरा टीचर या मदरसा पैरा टीचर का नाम तक का नहीं आया उसमें। सरकारी ये जो बजट आया है मानदेय बढ़ाने के उस पर इसका आंगनबाड़ी का मानदेय छः हज़ार कर दिया गया, मतलब सात हज़ार कर दिया, साढ़े सात कर दिया छः से। लेकिन हमारा जो दस परसेंट बढ़ता था उस तक के भी नाम नहीं आया कि चलो आपका वो नहीं तो दस परसेंट इसमें, इसके बाद मिनी बजट या कोई बजट होगा तो उसमें आपको कुछ दिया जाएगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ, नील बटा नील।
ठीक है,
पिछले छः सात साल से न कभी मानदेय जो है टाइम पे मिला है। तो एक गहलोत सरकार, कम से कम गहलोत मुख्यमंत्री साहब को ये तो सोचना चाहिए कि कम से कम सम्मानजनक मानदेय तो दिया जाए, जिससे अपना जो है खर्चा तो चल जाए। किसी के किसी कोई उधार मांग के काम चला रहे हैं और दूसरे मुस्लिम तंजीमें इनके रहनुमा हमारे नेता तो बनते हैं, लेकिन कभी हमारी जो है मांगे नहीं उठाते सरकार के सामने, अपने मुद्दे लेके चले जाते हैं वहाँ और बात मदरसे की करते हैं वो, लेकिन मदरसा पैरा टीचर की बात कोई नहीं करता। जबकि जब हमारा वो नहीं होगा तो मदरसे तो हम हमारे पीछे हैं, जैसे हम चलाएंगे।
ठीक है सर। अमीन साहब, हमने लगभग सभी नौजवानों की समस्याएं सुनी और कुछ लोग तो बहुत लंबे समय से इस आस में हैं, जैसा कि एक नौजवान ने हमें बताया कि नौकरी छोड़ने तक का मन बना चुके थे, लेकिन एक बार फिर से उम्मीद जगी कि सरकारें कुछ करेंगी। आपको लगता है कि अब समय आ गया है कि सरकारों को इस पर गंभीरता से विचार करना चाहिए? आपके कोई सुझाव जो दिए जा सकते हो?
देखिए आसिफ साहब, सबसे बड़ा जो अभी भी जो उम्मीद की बजट के कंटिन्यूस में जो बात होती है, इसकी भी एक प्रक्रिया होती है कि जब बजट सदन के अंदर पेश कर दिया गया है, बजट पे अभी बहस चल रही है, बहस के अंदर एमएलए साहिबान इसमें हिस्सा लेंगे, बजट बहस का जवाब मुख्यमंत्री दिया देता है और जिस दिन बजट बहस की रिप्लाई आती है उसके अंदर संशोधन घोषणाएं की जा सकती है। वसुंधरा सरकार के अंदर भी हमने 10% मानदेय बजट बहस के जवाब में लिया था, तो अभी वो उम्मीद है। हम चाहते हैं कि सरकार से कि जो मानदेय का बढ़ोतरी का जो है उसके अंदर तो ई फॉर बढ़ती है ही नहीं, आपको तत्काल कर देना चाहिए। मदरसा शिक्षा सहायक भर्ती 2013 के 6000 पैरा टीचर्स का रिजल्ट घोषित करे, कंप्यूटर पैरा टीचर की भर्ती का भी करे और साथ में मदरसों की कायाकल्प करने के लिए ये जो 10 करोड़ रुपए है वो कौमी मदरसों को मिले। मदरसा वो होगा जो मकतब और मस्जिद का होगा, जहाँ पे बुनियादी तौर पे दीनियात की तालीम दी जाएगी। मदरसों के नाम से ठगी करने वालों के साथ इनका शोषण जो होता है, बहुत सारे स्कूल वाले जो मदरसे हैं, जो मदरसा नहीं है, सिर्फ सिर्फ दुकानें हैं, उन पर प्रतिबंध लगना चाहिए और सरकार को चाहिए कि इनकी वाजिब मांगों को तत्काल फौरी तौर से जब कमेंट्स आ गए और आपका जनमंच का प्रोग्राम भी उस दिन रिलीज हो जाएगा, जनमंच को सुन करके समझ के भी मुख्यमंत्री ashokgehlot को संज्ञान लेवे कि मुसलमानों के नुमाइंदे तो हमारी बात को नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन आवाम और कौम खुद अपनी आवाज़ उठा रही है मीडिया के जरिए। ashokgehlot साहब को इसको एग्जीक्यूट करना चाहिए, क्योंकि मुसलमानों की जो इस सरकार की ज़्यादा ड्यूटी बनती है कि वोट का परसेंटेज 99% दिया है, इसलिए हमारा कहना है कि बजट बहस के जवाब में मुख्यमंत्री मदरसा पैराटीचर्स को राहत दे।
अंदाज़ा लगाया जा सकता है 16 वर्षों से लंबा संघर्ष चल रहा है। 7 से 9 हज़ार के अंदर इन लोगों को दूसरे शहरों में जाकर काम भी करना, करना है, अपने घर का किराया भी देना है और अपनी आजीविका भी चलानी है। कितना मुश्किल है आज के इस समय के अंदर 7,000 रुपये के अंदर महीना चलाना, जिनमें से कुछ लोग तो, आ, पिछले कितने सालों से इस उम्मीद में बैठे हैं कि सरकार अब सुनेगी और उनको एक आदर्श स्थिति मिलेगी आजीविका के लिए, सर्वाइव के लिए। लेकिन अभी भी ये संघर्ष अनवरत जारी है। उम्मीद है कि सरकार इस पर ध्यान देगी और मदरसा पैराटीचर्स के लिए आने वाले समय में जल्द कोई खुशखबरी आएगी। आप सभी मेहमानों का बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में आने के लिए। नमस्कार।